पास्ता है तो इतली से लेकिन हम भारतियों ने उसे इतना अपना लिया है कि मानो वो हमारी खाद्य संस्कृती का एक हिस्सा बन गया है इसी पास्ता का एक प्रकार बनाते है स्वाद अनुसार के इस एपिसोड में जिसका नाम है वन पॉट पास्ता सबसे पहले एक बरतन में पानी लेकर उसमें डाले स्पगेटी पास्ता बाद में एक वेजटेबल स्टॉक क्यूब का टुकड़ा इस उबलते हुए पानी में डाले अब इसमें मिलाए थोड़ा सा कटा हुआ टमाटर, दो बारी कटी लहसुन की कलिया और कटे हुए बेजल के पत्ते स्पगेटीज को पानी में नीचे सरका दे जिससे उन्हें पकने में मदद होगी अब ओरेगनों की बारी है अंदर जाने की बाद में डाले चाइव्स अगर आपके पास चाइव्स नहीं है तो आप बारी कटे प्यास भी इस्तिमाल कर सकते हैं अब ले थोड़े से मश्रूम्स और उन्हें काटकर पानी में हलके से डाले अब डाले वो जो हम हमेशा डालते हैं स्वाद अनुसार जी हाँ नमक पास्ता मिश्रन को बीच बीज में अच्छे से मिलाते रहें थोड़ा पकने के बाद उपर से छिड़के चिली फ्लेक्स पास्ता पूरी तरह से पक जाने के बाद उसमें थोड़ा सा पानी बचने दे एक बावल में इस पास्ता को लेकर उसे गार्णिश करें अरुगला के पत्तों से अंत में ग्रेट करें हमारा आपका और सब का पसंदीदा पामजान चीज लो आपका वन पॉट पास्ता है तयार हमें पता है आपने आज रात का मेन्यू डिसाइड कर लिया है बस जाते जाते हमें सब्सक्राइब भी कर ले ताकि हम आपको दिखा सके ऐसे ही दिलचस्प रेसिपीज